आप सभी कैसे हैं हमें आशा है कि आप कुन रूप से स्वर्ष होंगे और जितना की आप लोगों को अभी तक पढ़ाया गया है आपको उने उसे बहुत ध्यार से पढ़ा होगा और लिखा होगा बच्छों पाइल की यह कंसर्ट करों यह मनदब समझ लो कि आप कछ्छा पांच बच्चों को ब्याकर पढ़ाने जा रहे हैं तो इसमें कछ्छा पांच के सारे विच्चे ध्यान दे और जो उनकी आजपास है या जो उनके घर में अगर और क्लासों में पढ़ रहे हो तो कछ आशा एक से और नहीं किताब नहों ज़लारे विश्चा रहा है इसको बहुत ध्यान से सुने दें लेकिन किताब आपके नहीं चल रही है और इसको बहुत हाइट सुन लेए ॅजिकि आपकी ब्याषण को क कृपी तो बनी है किताब नहीं है अपना कारें कैसे करेंगे तो जो ब्यागम की कॉपी में हम अपनी भी नोट्बुक्स भेज़ को तो आप उसमें से जो भी नोट्बुक्स будете झारे हैं उसमें से आक उसको देख करके लिखे को किताब से यही देना नहीं है तो आप by से बस उसी कापी को जो हम यहां पे बोड में आपको समझाएंगे उसको आप जान पूरग समझना और जो हम लिखित देंगे उसको आप कापी में लिखना लेकिन आप हिंदी की कापी अलग बनाना फिर और ब्याकरण की अलग बनाना ब्याकरण की ब्याकरण का कारे करना और ह इसके पहले हम आपको भासा प्रांच के पाट एक भासा ना मतला आपको ने समझा होगा कि जो हम अपने घर में जब बच्चा छोटा होता है अपने घर से वह भासा सीखता है पहले उसको थोड़ा थोड़ा बोलना आता है वो धीरे धीरे बोलना सीखता है और उसके घर वाले जो उससे बोलते हैं उसको सुनता है और सुनने के बाद उस भासा को समझता है और फिर उस भासा को अपना बोलना सुरू कर देता है तो यह तो बच्चों हो गई भासा की बा तो हमको उन भासाओं को लिखने और पढ़ने की भी आवस्यक्ता होती है, तो उसको लिखने के लिए हमें वरणों की आवस्यक्ता होती है, जैसे छोटे से बच्चे को गरवाले सिखातों देते हैं, क्लासे भ्या तक पूरा हिंदी वरण मारा सिखा देते हैं, लेकिन उसको पानल लेता है, ममी पापा बोल लेता है, लेकिन यह लिखना नहीं होता है, क्योंकि उसे लिखना नहीं आता है, और उसलिए भी पता नहीं होता है, कि मंशी बोलते तो है लेकिन मंशी में बतने है कॉन सा आघ जाता है आँ बच्चों दुस्रे सब्सक्राइव बारे में बढलने जानेया है कि बॉलने की लिए लो से पूंसा बच्चों बहुत समय लगता जब चोटा बच्चा उस बर्ण को समझता है हैं जैसे वह कमल को बोल देता है लेकिन कालिम में उसको बाषट बहुँट डब जाता है तब कमल में कौन-कौन से अच्छों का प्रयोग होता है. तो आज हम आपको यही प्राइने जाना है वन a अब भासा में प्रयोग तुद्हानी अभी उने जैसे कताया हाँ कि भासा में बच्का बोल देता लां मुणी पा्पा चा ए क्लूद्र तो इस थोली को बोलने में वर्ण की आएरा सबताओकर जैसे तो चा बर्ण होता है, उसमें आगे मात्रा दियोती है, फिर्या बर्ण होता है, तो यह बर्ण होते हैं, बर्ण जो है, बर्णों से एक एक बर्णों को जोड़ करके ही सब्द बनता है, तो भासा में प्रयोगत ध्वानी, जिनके और खांद, यानि दुक्ड़े नहीं किये ज इसके कोई टुकड़े नहीं हो सकते हैं इन्हें वर्ड या अच्छर कहते हैं चाय का को वर्ड को और चाय का को अच्छर को तो यह तो हो गया आपका वर्ड वर्ड क्या है? वर्ड भासा कि एक चोटी सी चोटी काई होती है जिसने टुक्डे या खंड नहीं किये जा सकते हैं अब बचो वर्ड की बाद आता है वर्ड माला एक-एक वर्ड को जोड़कर एक वर्ड माला बज़ा दिये जैसे आप बाग से एक-एक फूल को तोड़ते हैं और फूल को फिर एक घाली में पिरोते हैं तो वो बोनों से क्या बन जाती है। फोटकार अच्छा गोजने है işi। यह ऐसे में होती है। तो इसको बेवस्ती तूप में करने के लिए प्रत्ते एक भासा की अपनी वर्ण माला होती है बच्चों हर भासा में वर्ण माला होती है से इंग्रिस में आप अलगवेट बोलते हो तो इस तरह हिंदी में जोट आते के जसके वर्ण में लिखायाता है यानि वर्ण माला की पड़्िवासा होती है किसी भासा के वर्णों को देवस्ति सम्मों में रखने को वर्णुम ला कहते हैं अब जिव्य हिम्ति में वर्ण दो प्रकार के होते हैं नमर यह उता है स्वर्ण और नमबर दो होता है बेर्जन नमबर तो कौन सो होता है, बेंचन, स्वर की से कहते हैं, मांत्राओं को कहते हैं, जैसे छोटा आ से लेके आउतर, छोटा आ से लेके आउतर की सभी मांत्राइं होती हैं, जिसमें अंकाहा भी आती हैं, लेकिन अंकाहा को स्वर की गिंती में नहीं रखा जाता है, स्वर की गि किसी अन्य वर्ड की सहाथा नहीं लेनी पड़ती है बच्चों जैसे हम बैंजन लिखते हैं तो बैंजन में तो हमें सवार की सहाता लेनी पड़ती है लेकिर स्वर में हमें किसी की साहता नहीं लेगी पड़ती है तो ऐसे जो रहा है आच्छों को जो है स्वर कहते हैं स्वर के हिंदी में जो है ग्यारा स्वर किते होते हैं ग्यारा स्वर किते होते हैं ग्यारा कौन-कौन की होते हैं ? छोटा आ, बढ़ा आ, छोटी की, बडी की, छोटा हूँ, बढ़ा हूँ और दीसे, दीसी पिर इसे बाता है ए, आये, और उ, और आओ, बासे के नहीं है 11 हो गये आपके ए, गौ, तीन, चार, पांचे सा, आपनो, दस, 11 11 सौर हो गये यह बिद्चों को कहते हैं अंगूर क्या है? इसको बच्चों कहते हैं आंगूर क्या है? कहते हैं इसको अनुस्वार कहते हैं अनुस्वार किसे बने वाले सब्द जैसे अंगूर क्या है अंगूर है लखूर है बंदर है अहां को बच्चों कहते हैं जो है विशाद क्या कहते है विशाद अब विशाद इसे बने वाले सब्द जैसे होते हैं प्राता और यह है बिंदू को बच्चों कियते हैं अनुनासिक. अनुनासिक कहते हैं इससे बनने वाले सब्ध जैसे चांद और इसी प्रकार के सब्ध होते हैं. तो यही तो बच्चों पढ़ा आपने स्वार के बारे में. इस्वार ज्यारा होते हैं और इसने तीन आंहा Old को करते हैं इसको ऐंख-वात होते हैं और आंह को अंश्वार कहते हैं और चलदु को सफितित को ह। आप अच्छो स्वार दो प्रकारती होते हैं, किने प्रकारती होते हैं, एक ह्रिष्च्यो स्वार होता है और दिर्गु स्वार होता है, ह्रिष्च्यो स्वार जे स्वारों के उच्चारण में बहुत कम समय लगता है, उसे ह्रिष्च्यो स्वार कहते हैं, जैसे ह्रिष्च्यो हिस्वर बोलते हैं इनको बोलने में कम समय लगता है इसलिए छोटा किते हैं चोटा और फिर आपर है देड़ खूषव हुआ देड़ खूषवर को बोलने में हिस्षोषवसर से धुगना समय लगता है उस्पर poking पैक हम बुलते हैं DIRECTOR ई ब्लाए आपको गूलने में कम समय लगता है? प्रृण अब आजब हुआ है। जैसे कास लेके आपना तक कावर होता है, चास लेके ये विंती में 5-3 होते हैं, कितने होते 9-5, क्योंकि इसमें जो जाता है डा और एक जो जाता है धा, इन अच्रों को लेके, यानि कास लेके हाथ सफ क्लात, 5-3 होते हैं अब इन्में छacharnya Mathoo kitchen चacharnya क्या आप बंजा में नहीं आता है नहीं आता है भाच्छो प्योंकि यह भी हमारे सब्दों में वाक्त्यों में आते हैं तो इन जोड़ाय अप्चरों को इन वार्णों को साय North बंजन कहते हैं एक से अधिक, याली साइटी में जाने को क्यों करते हैं, क्योंकि ये एक से अधिक वाणों से मिलकर बनते हैं, जैसे छा, जैसे छा है, अब छा जो है, दो अच्छोनों के मिल से बनता है, छा छत्रे जैसे है, ये है छा छत्रे, तो छा छत्रे बच्छे दो अच्छोनों के मि और कार्वी िवां जट्नों वाल साल होते हैं तो यह является म्यथ्ञाये ग्मद क्या होतेजेसे डार समद आजेता आगे आखके और समयें चल्स संद तो इसे इसे प्या स्ध civ Delta हैं तो त्रत दिकें आंगे इसे करणा बना किन दो वर्णों से इसे में जाइं वारी से जैसे तरे सूलनते इन अद ग्यां जय से ऊकलते हैं यह दो सलित बना भी हैं थे तो आपने पहां जो है सही होने में के बाड़े से अदूल खेजो मैं इसके बाछो हाता है ङृपंचण है इकसे चैनल से काते हैं जीसमें दो अच्छा एक जैसे होते हैं जैसे हैं दीली इंडीली यह इन लिखा उबभब इस्मेर्मज़ काह antic twalen राए है इससे इसको हम खेंगे दो एक तो बेंचर आज आब आप वे समझा जिसमें एक अध्र दोनों अच्छा एक जैसे बच्चा है, बच्चा में एक आधा चाह होता और एक पुरा चाह होता है, बच्चा हो गया, और इसी प्रकार जैसे सद्धा है, खट्टा हो गया, खट्टा में एक आधा होता है, एक आधा होता है, लेकिन दोनों अठा होते हैं, पक्का है, पक्का बनाटा होगे इक कुरर का को गीक अपक का यह इस लिए इसको द्धङ flaturnya जेके मान्टा नुकता एक नुकता है तो नुकता और ऐसे हम चलम सबज्चते हैं जैसे हम बोलते है गॉर गापक के निची बिन्दे एक गाप है इसको हम बोलते हैं एक डाप साल ते अमन्हें हम उसे आवा जाती कि गा और जो इस जाब इसमें नुकता लगा हुआ है तो इसलं साम बड़े गॉप होते हैं अ आज जा जोंदे से हिये जाब में जाब हुआ है जाब इसमें नुकता लगी विए और ये जाब अब दोनों के बुचारमी बैच्चों अंतार होता है जब बुचारमी अंतार होता कभी हुम जाते है कि इस वर्ड में नुपता लगा है जिस्नि इन बोरते ज्ध ज्ध़ बोरते है क्योंकि इन फारसी जो ये भाससी आया है जbab, इन बोरते ज ermा जभाम ठीक और इसी तरी नेसे होता है ये फा ये फा फा में नुता लगा है और ये है फा तो इस फापों बहुत साथ से बोलते है फा क्या बोलते है जैसे ये है फा इसमें नुता लगा होगा और ये है फा इस फापों बोलते है फा और इसको बोलते है फा इसको बोलते है फा इसको वह साफ आती है आवा था तो इसको कहते हैं नुखता अब इसकी बाद आता है अब इसके बाद आता है बैठो बोर्ड विक्षेल चांद को वर्ड बिक्षेल करना आ happy carry यानि इसके एTE वड़ों को में अलब करना है तो सबसे पहले हमनु देते हैं चा सबसे पहले हम लिफ देते हैं हण और इसमें हम आग contradiction लगा लेते हैं इसके बार रशी हमें चर्ण चंग बिंदो सुनाई पड़े रहे यह वो गया, चांद, इसकी बादे से लिखना हुगा रहा है, क्यों की, क्या लिखा हुआ है, क्यों की, क्यों की, क्यों की, के बेंजरों बढ़ना पहतो अलग करना है, तो पहले हम लिख देंगे कार, का में हलंक लगा देंगे, और फिर हम लिख देंगे या, जा में हलंक क्योंकि क्यों यू में ओ की मांत्रा है यू और किसके बाद आप आज सब्दों को बार बिछे आपने आप कर सकते हैं तो अभी तक आपने पढ़ा Barna के बारे में और Barna से फिर Barna को लग किया जाता है Barna के दो भी दोते हैं स्वरौर बेनजन फिर बच्चो शुर के दो भी दोते हैं एक रिसव सुर अपने दी-वित शुर इसके बाद आपने सयुकत मिल्यद के बारे में पढ़ा और इसके बात आपके नुक्ता के बारे में पड़ा फिर वाण मिचीर के बारे में चाड़ा अब आपको समझ में आगे होगा आपशों वर ध्यान से अपनी note नोल्स भूक में लिखियेगा और फिर एक बार पढ़ियेगा